हेलो बच्चों, आज की क्लास में मैं आपको क्लास टेंथ का जो आपका चैप्टर नंबर नाइन है Applications of Trigonometry, इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगी। तो आप सभी को पता है कि एनसीईआरटी के साथ साथ आपको वो क्वेश्चंस भी करने हैं जो लास्ट ईयर Board Exam में आए हुए क्वेश्चंस हैं, प्लस कुछ आपको सैम्पल पेपर भी सॉल्व करने होंगे क्योंकि टेंथ क्लास है, बोर्ड है, तो उसमें खाली एनसीईआरटी सफिशिएंट नहीं होती। ये चैप्टर हमने एनसीईआरटी से कर रखा है, तो आज हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं जो Board Exam में आए हुए हैं। साथ साथ मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगी कि आप सैम्पल पेपर्स भी सॉल्व कीजिएगा लास्ट ईयर के, एटलीस्ट फाइव टू सिक्स ईयर के तो कीजिएगा ही। इसीलिए मैं आपको यहाँ पर एक बुक बताती हूँ। तो आपके पास यहाँ पर एक बुक है Oswal Gurukul की। ये आपके पास क्लास टेंथ के लिए स्पेशली 2023 के एग्जाम के उसके लिए ही है। CBSE के लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर्स इसके अंदर हैं, वो भी फुली सॉल्व हैं। तो जो आपके Outside Delhi हो या दिल्ली हो दोनों ही मिलेंगे। और सब्जेक्ट कौन कौन से मिलेंगे, खाली मैथ्स नहीं मिलेगा इसमें, English, Science, एसएसटी चार सब्जेक्ट्स हैं इसके एक ही बुक के अंदर। और टेन ईयर के आपके पास ten year question papers outside Delhi and Delhi all sets, जितने भी सेट ए बी सी जो भी आते हैं सब है। साथ के साथ जो आपका Latest Board Exam का जो Syllabus इशू हुआ है 21st April को, वो भी इसके अंदर दे रखा है। जल्दी से एक बार कंटेंट दिखा देती हूँ मैं आपको। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ English लैंग्वेज एंड लिटरेचर है, तो आपको 2022 से पेपर देने स्टार्ट किए हैं और बैक में जाते जाते 2014 तक के पेपर इसमें हैं। सेम ऐसी Mathematics का अगर देखें 2022 से स्टार्ट करके यहाँ पर 2014 तक का है। टर्म वन का दिल्ली का भी है, Outside Delhi सब है यहाँ। सेम ऐसे यहाँ Science है एंड एसएसटी है। तो काफ़ी अच्छी बुक है ये। इसकी बाय लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। पर क्वेश्चन पेपर ज़रूर सॉल्व करके जाइएगा, एटलीस्ट टेन क्वेश्चन पेपर्स तो आपको लास्ट ईयर के सॉल्व करने ही करने हैं अगर आपको Board Exam में अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम अपना क्वेश्चन यहाँ पर। तो क्वेश्चन आपके पास है यहाँ, a kite is flying at an height of thirty metre from the ground. The length of a string from the kite to the ground is sixty metre. Assuming that there is no slack in the string, the angle of elevation of the kite at the ground is. देखो आपसे क्या कह रहे हैं, यहाँ पर एक काइट है जो थर्टी मीटर अबव पे है ग्राउंड से। तो अगर मैं यहाँ पर वो काइट एक ये बना दी मैंने, मान लो ये मेरी वो काइट है, ये मेरा वो ग्राउंड है, तो ये मेरे को थर्टी मीटर दे रखा है। ये एक धागे से बंधी हुई है यहाँ ग्राउंड पे, तो ये वो धागा है। इस धागे में ना मतलब बिल्कुल स्ट्रेट है ये धागा, कोई भी स्लैक नहीं है। ठीक है, तो ये हो जाएगा सिक्सटी मीटर। मुझसे वो कह रहा है कि जो ये एंगल ऑफ एलिवेशन यहाँ पर बनना है ना थीटा, वो बताओ कितना होगा। तो ये तो मेरा नाइन्टी डिग्री है, नाइन्टी के सामने वाला मेरा हाइपोटेन्यूज होता है, थीटा के सामने वाला मेरा परपेंडिकुलर होता है, ये बचा ये मेरा बेस है। इसको मैंने क्या किया, एक नाम दे दिया है ए बी और सी। तो आप देख रहे हो आपको परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज दे रखा है। तो जब भी ये Trigonometry के क्वेश्चंस होते हैं हमें क्या करना होता है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसको तो लिखना ही लिखना होता है, है ना। तो पी और एच का रिलेशन तो साइन थीटा बताता है ना, तो मैं ये कह सकती हूँ sine theta is equal to P upon H होता है। तो पी की वैल्यू देखें, पी आपके पास कितना है यहाँ पर, वो है आप पे ए बी और एच कितना है आपके पास ए सी। तो ए बी कितना होता है थर्टी और ए सी कितना होता है सिक्सटी है। कट करोगे वन बाई टू। अब साइन के टेबल में वन बाई टू कब आता है, साइन थर्टी पे, इसका मतलब थीटा कितना आ जाएगा आपके पास थर्टी डिग्री। तो ये आपका आंसर हो गया सी। तो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनना है वो कितना बनना है, थर्टी डिग्री का बनना है।
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं अब हम यहाँ। तो क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, at some point of time in a day the length of a shadow of a tower is equals to its height, then the sun's altitude at that time is. देखा जाए ना तो इसमें भी आपसे एंगल ही मांग रहा है, लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा चेंज किया क्या है। अगर आप एक दिन के किसी टाइम पे देखें एक दिन में, तो जो टावर की जो शेडो होती है ना वो उसकी हाइट के इक्वल होती है पूरे एक दिन में किसी टाइम पे। तो बताओ सन का एल्टीट्यूड उस टाइम पे कितना होगा। शेडो तो तभी आएगी ना जब सन का एल्टीट्यूड होगा, वही एल्टीट्यूड आपको बताना है और बोर्ड में आपके पास ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो अगर यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, पहले एक टावर बना लेती हूँ, क्योंकि इस चैप्टर में आपको पता है मेन फिगर ही है बनाना। अगर फिगर सही बना ली तो आप आंसर बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ये ए बी एक टावर बना लिया और इसकी हाइट मैंने यहाँ पर एच मान ली क्योंकि मुझे पता नहीं है। क्लियर है। उसके बाद लेंथ ऑफ द शेडो भी चाहिए, तो मैंने यहाँ पर सी ले लिया और इसको मैंने ये जो शेडो है इसको मैंने एल मान लिया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब अगर आप देखें तो ये आपके पास 90 डिग्री है यहाँ पर, थीटा आपके पास यहाँ पर है, 90 के सामने वाला हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये आपके पास बेस हो जाएगा। तो अगर हम देखें यहाँ पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले तो पी और बी का रिलेशन तो टेन थीटा बताता है ना, तो हमने यहाँ लिख दिया टेन थीटा, ठीक है। अब टेन थीटा हमने क्या किया, tan theta is equals to में पी अपॉन बी होता है, again tan theta is equals to में पी की वैल्यू है ए बी और बी की वैल्यू है बी सी, ठीक है। अब थीटा तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ ए बी मुझे पता है कितना है, एच है, और बी सी मुझे पता है एल है। आपसे वो कह रहा था कि जो हाइट ऑफ द टावर है ना वो उसकी शेडो के इक्वल हो जाती है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन था। इसका मतलब मैं ये कह सकती हूँ यहाँ पर एच इज इक्वल टू में एल होगा। तो मैंने क्या किया यहाँ पर एच को एच ही रहने दिया, एल को भी एच ही लिख दिया। आप चाहो तो दोनों को एल भी लिख सकते हो, कट करके वो वन ही आना है। इसका मतलब टेन थीटा जो है वो किसके बराबर आ गया, वन के बराबर। तो टेन थीटा कितना आ गया आपके पास, टेन फोर्टी फाइव। तो यहाँ से हमारे पास थीटा की वैल्यू निकल गई, वो कितनी निकल गई, फोर्टी फाइव डिग्री। तो सन्स एल्टीट्यूड मतलब आपको एंगल ही बताना था, तो वो आ गया आपके पास फोर्टी फाइव। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, या नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन थर्ड। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, a tower stand vertically on the ground from a point on the ground which is 25 meter away from the foot of the tower, the angle of elevation of the top of the tower is found to be 45 degree, then the height of the tower. आपसे कह रहा है एक टावर है जो ग्राउंड के ऊपर है, तो चलो पहले ग्राउंड बनाते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर ये मैंने टावर बना लिया, ठीक है, इसको नाम दे दिया ए और बी। कह रहे हैं from a point on a ground which is 25 metre away from the foot of the tower. तो यहाँ पर मान लेते हूँ वो पॉइंट है सी, ये 25 मीटर अवे है, टावर का फुट यही तो है बी वाला पॉइंट, तो इससे 25 मीटर अवे हो गया। The angle of elevation of the top of the tower, तो यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन मेरा एक बनना है कितना, 45 डिग्री।
अब मुझसे क्या कह रहा है, हाइट ऑफ द टावर, इसका मतलब मुझे ये निकालनी है, इसको मैंने एच मान लिया, आप कुछ भी मान सकते हो, ठीक है। तो देखें तो ये मेरा 90 डिग्री है, 90 के सामने वाला मेरा हाइपोटेन्यूज होता है, थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर होगा और ये मेरा बेस हो जाएगा। तो मुझे यहाँ पर क्या निकालना है, परपेंडिकुलर निकालना है और मुझे बेस दे रखा है। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसको अगर हम यूज़ करें तो पी और बी का रिलेशन टेन थीटा बताता है, है ना। तो इसका मतलब tan theta is equals to में होगा आपके पास पी अपॉन बी। अब यहाँ पर लिख देते हैं टेन फोर्टी फाइव, थीटा की जगह इस बार फोर्टी फाइव गिवन है। पी की वैल्यू अगर मैं यहाँ पर देखूँ कितनी है, परपेंडिकुलर नहीं पता, एच मान रखा है हमने, और जो बेस है वो मेरा ट्वेंटी फाइव है, टेन फोर्टी फाइव मेरा वन है, is equal to H upon में ट्वेंटी फाइव, तो एच आपके पास कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर। इसका मतलब वो हाइट ऑफ द टावर आपके पास कितनी आ गई है ट्वेंटी फाइव। तो इसका आंसर हमारे पास सी था। क्लियर है? कहीं भी किसी भी पार्ट में डाउट होना तो कमेंट करके पूछ लेना, सारे क्वेश्चंस Board Exams में आए हुए हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर, यहाँ अब आपसे कह रहा है in a rectangle the angle between a diagonal and a longer side is thirty degree and the length of its diagonal is eight centimetre, then the area of the rectangle. थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन आ गया है। आप सोच रहे होंगे ना टावर की हाइट मांग रहा, ठीक है ना, कुछ और चीज़ है, मतलब यहाँ लग नहीं रहा कि पी बी और एच का कुछ यूज़ होगा, है ना। सीधा रेक्टेंगल की बात की और उसके एरिया की बात कर रहा है। तो देखो इस क्वेश्चन को हम करेंगे कैसे। यहाँ पर सबसे पहली बात, जब वो हमसे रेक्टेंगल की बात कर रहे हैं ना, तो एक रेक्टेंगल को हम बना लेते हैं, ठीक है। ये मैंने यहाँ रेक्टेंगल बना दिया। अब वो यहाँ पर कह रहा था the angle between diagonal and longer side, इनके बीच का एक एंगल थर्टी डिग्री दे रखा है, तो ये मैंने ले लिया यहाँ पर thirty degree. And the length of the diagonal ये मुझे एट सेंटीमीटर दे रखी है। आपको पता है रेक्टेंगल का हर एक एंगल नाइन्टी डिग्री होता है, तो ये भी नाइन्टी होगा, ये भी नाइन्टी होगा ही होगा, ठीक है ना। आपको क्या करना है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल बताना है। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, पहले इसको अगर मैं नाम दे दूँ यहाँ पर, एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है एल इंटू में बी, ठीक है। इसका मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि अगर मेरे को ए बी मिल जाए और एक बी सी मिल जाए तो लेंथ इंटू में ब्रेथ काम हो जाएगा मेरा, पर यहाँ पर मेरे पास तो दोनों ही नहीं है, तो अब दोनों कैसे निकालें। तो सबसे पहली बात मैं इस ट्रायंगल की ही बात कर रही हूँ, इन ट्रायंगल बी ए सी की, ठीक है। तो देखो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, यही तो होता है। नाइन्टी के सामने वाला ये आपकी हाइपोटेन्यूज है। तो पहले मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर से अगर मेरे को बेस निकालना हो तो मैं यहाँ पर निकाल सकती हूँ। ये मेरा थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर है और ये मेरा बेस है। कोई सी भी एक चीज़ निकाल सकती हूँ। कैसे निकाल सकते हैं, हाइपोटेन्यूज आपको पता है। अगर आप साइन थीटा लगाएंगे तो आपका क्या निकल जाएगा, परपेंडिकुलर, और अगर आप कॉस थीटा लगाएंगे तो आपका बेस निकल जाएगा। तो चलिए पहले साइन थीटा लगा लेते हैं। तो इसका मतलब साइन थर्टी हो जाएगा। अब परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज, तो परपेंडिकुलर है मेरा बी सी, हाइपोटेन्यूज है मेरा ए सी। साइन थर्टी होता है one by two, B C को मैंने ऐसे ही रहने दिया। ए सी जो है वो मेरा कितना है, एट है, क्वेश्चन में गिवन है, तो बी सी मेरे पास कितना आ गया, फोर सेंटीमीटर। चलो ब्रेथ तो निकल गई, अब लेंथ की बात करते हैं। तो ऐसा करते हैं कॉस थर्टी लगा देते हैं, तो वो होता है बी अपॉन में एच, तो बेस है मेरा ए बी, एच है मेरा ए सी। कॉस थर्टी क्या होता है मेरे पास, रूट थ्री बाई टू।
ए बी मुझे नहीं पता है क्वेश्चन में, ए सी पता है एट है, तो ए बी मेरे पास यहाँ पर कितना आ जाएगा, इस एट को उधर ले जाती हूँ तो वो आ जाएगा मेरे पास फोर रूट थ्री सेंटीमीटर। ठीक है, अब एरिया निकालना है तो वो कैसे निकालेंगे हम यहाँ पर, area of rectangle is equals to में एल इंटू में बी। एल अगर हम देखें तो हमारा ए बी और बी अगर हम देखें तो हमारा बी सी है। ए बी मेरे पास कितना है यहाँ पर, ए बी दे रखा है मेरे को फोर रूट थ्री और बी सी मुझे कितना दे रखा है फोर। इंटू करेंगे हम यहाँ पर तो कितना आ जाएगा sixteen root three centimetre square. ये आ गया मेरा एरिया ऑफ रेक्टेंगल। क्लियर है। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास कोई ट्रायंगल नहीं था, ऐसा नहीं है कि एप्लीकेशन ऑफ Trigonometry का कोई चैप्टर है तो हर बार ट्रायंगल ही होगा और उसी में ही साइन कॉस टेन लगेगा। जो ये रेशियोज होती हैं ये हम रेक्टेंगल क्वाड्रिलेटरल किसी में भी लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करते हैं। इसका आंसर है आपके पास सी ऑप्शन में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास यहाँ पर, The angle of elevation of a top of a vertical tower from a point on a ground is 60 degree. From another point 10 meter vertically above the first, its angle of elevation is 30 degree. Find the height of the tower. Again यहाँ पर हमारे पास टावर वाला क्वेश्चन आ गया है। तो अब हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, पहले हमारे को टावर यहाँ पर बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनाएंगे देखो, तो अगर हम यहाँ पर टावर बनाते हैं तो मैंने यहाँ पर ये एक टावर बना लिया। ठीक है, आगे आपसे क्या कह रहा था, angle of elevation of the top of a vertical tower from the point on the ground is 60 degree. आपको एंगल ऑफ एलिवेशन दे रखा है, तो यहाँ पर मैंने ये ग्राउंड बना लिया है और ये मेरा एंगल ऑफ एलिवेशन बन गया है 60 डिग्री। ठीक है, इसको मैंने नाम दे दिया है ए और बी, इसको नाम दे दिया है यहाँ पर। अब अगर हम यहाँ पर देखें, आपसे एक और चीज़ कह रहा है, from another point 10 metre vertically above the first, 10 metre ऊपर ना, तो यहाँ से मैंने 10 मीटर ऊपर बना लिया, ये रहा। आप प्रॉपरली पेंसिल और स्केल से बनाइएगा फिगर। ठीक है, अब यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन आ रहा है कितना, 30 डिग्री का, तो यहीं वाले पॉइंट से ये रहा ना मेरा एंगल ऑफ एलिवेशन, तो अब ये मैंने अपने यहाँ पर ग्राउंड बना दिया है और ये बन गया है 30 डिग्री। ठीक है, इसको मैंने सी नाम दे दिया और इसको मैंने डी नाम दे दिया। मेन है फिगर बनानी, अगर फिगर बनानी नहीं आई तो क्वेश्चन को अटैम्प्ट नहीं कर पाओगे। एक बार रिपीट कर रही हूँ, एंगल ऑफ एलिवेशन था आपके पास top of the vertical tower से from the point on the ground is 60 degree. तो ये, ये मेरा ग्राउंड था ए बी, टावर मेरे पास है ए डी, तो मैं यहाँ साथ साथ लिखती भी जा रही हूँ जिसको जो मैंने माना है। तो लेट मैंने यहाँ पर क्या है, let A D be the tower, ठीक है, and B comma C be the two observation points, दो पॉइंट्स थे ना, तो वही मैंने बता दिए यहाँ पर, such that C is 10 metre above B, C जो है वो बी से 10 मीटर ऊपर है, ठीक है। तो बी सी मेरे पास कितना हो गया यहाँ पर 10 सेंटीमीटर। फाइनली मुझे फाइंड क्या करना है, हाइट ऑफ द टावर, तो फाइंड मुझे यहाँ पर करना है ए डी, ठीक है। आप कैसे फाइंड करेंगे यहाँ पर ए डी, इसको लेट कर लेते हैं, ऐसा करते हैं इसको एच मान लेते हैं, हर जगह फिर ए डी नहीं यूज़ करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं मुझे यहाँ बेस भी नहीं पता है, तो बेस को भी आप कुछ मान लो, तो मैंने इसको यहाँ पर लेट कर लिया एल, आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लेट कर लिया let A D is equals to में एच मीटर और A B is equals to में कितना हो जाएगा एल मीटर। क्लियर है। अब देखो अगर मैं फर्स्ट वाले ट्रायंगल की बात करूँ ए बी डी की, जो मैंने पहले कंस्ट्रक्ट किया था, तो अगर हम इस ट्रायंगल में देखें तो मैं अपना टेन थीटा लगा सकती हूँ। क्यों? क्योंकि देखो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले तो पी और बी का रिलेशन है, तो मेरे को यहाँ पी सिक्सटी के सामने वाला होगा ना, ये होगा ना मेरा पी और ये होगा मेरे पास बी, दोनों में से कुछ नहीं पता है, तो पर टेन सिक्सटी है ना, तो इसलिए मैं यहाँ पर टेन थीटा लगा रही हूँ। तो tan sixty is equals to में पी हो जाएगा मेरे पास ए डी और बी हो जाएगा मेरे पास कितना ए बी। अब टेन सिक्सटी मेरे पास कितना होता है रूट थ्री, तो मैंने इसको रूट थ्री लिख दिया, तो ये हो जाएगा एच अपॉन में एल, ठीक है। यहाँ से मैंने क्या किया, एल की वैल्यू फाइंड कर ली, तो वो कितनी आ गई मेरे पास एच अपॉन में रूट थ्री, इसको यहीं छोड़ दिया इक्वेशन वन मान के। क्लियर है यहाँ तक। अब अगर हम अपने दूसरे ट्रायंगल में देखें, ऊपर वाले ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल डी ई सी में, ठीक है, इसको ई नाम दे देना, इसमें भी मैं अपना टेन थर्टी लगा रही हूँ, तो वो क्या होगा मेरा पी अपॉन में बी होगा। तो अगर हम यहाँ पर पी देखें तो पी मेरे पास यहाँ पर कितना होगा, सिर्फ ई डी होगा। अब बी मेरे पास यहाँ कितना होगा, ई सी होगा। तो टेन थर्टी होता है मेरे पास वन अपॉन में रूट थ्री, ई डी मेरे पास कितना होगा, देखो ये मेरे पास बी सी टेन है, तो यहाँ लिख रही हूँ मैं साथ साथ, तो जितना बी सी होगा उतना ही तो ई होगा, तो इसका मतलब दोनों ही टेन मीटर हो जाएंगे, ठीक है ना। अब ये पूरा एच था, उसमें से टेन मीटर हटा दूंगी तो मेरा ई डी आ जाएगा, तो एच माइनस टेन हो गया ये, और नीचे का एल एस ही है। क्लियर है। अब यहाँ से मैंने क्या किया, एल की वैल्यू निकाल ली, तो एल की वैल्यू मेरे पास कितनी आ जाएगी रूट थ्री और ब्रैकेट में कितना आ जाएगा एच माइनस का टेन, ठीक है ना। दोनों से मेरे पास एल की वैल्यू आ गई, तो मैं दोनों को इक्वेट कर सकती हूँ, ये इक्वेशन टू हो गई। तो इक्वेटिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो एच अपॉन में root three is equals to में यहाँ आ जाएगा रूट थ्री, ब्रैकेट में यहाँ पर एच माइनस का टेन, तो इस रूट थ्री को उधर ले जाऊंगी तो रूट थ्री से रूट थ्री मल्टीप्लाई होकर थ्री हो जाएगा, यहाँ आ गया एच माइनस टेन, तो ये हो गया मेरे पास एच इज इक्वल्स टू में थ्री एच माइनस का थर्टी, ठीक है ना। अब मैंने इस थर्टी को मैं इधर ले आई हूँ और एच को मैं उधर ले गई हूँ, तो ये सॉल्व करके मेरे पास कितना आ गया, थर्टी इज इक्वल्स टू में टू एच आ गया। तो एच की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, फिफ्टीन। और एच मैंने माना किसको था, ए डी को ही तो माना था, इसका मतलब ए डी आ गया मेरे पास कितना, फिफ्टीन मीटर। तो हाइट ऑफ द टावर जो मुझे निकालनी थी वो आ गई मेरी फिफ्टीन मीटर। क्लियर है? तो ये था आपके पास क्वेश्चन। तो आज हम इस चैप्टर के इतने ही क्वेश्चंस करेंगे। अभी इस चैप्टर के और भी क्वेश्चंस रह रहे हैं, ऐसा नहीं है और नहीं है, तो आगे के क्वेश्चंस हम अपनी नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। इन क्वेश्चंस में कहीं भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.